हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। तो हम लोग कर रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का एनसीईआरटी, जो कि ये हिस्ट्री है। तो इसमें चैप्टर है, चैप्टर नंबर ग्यारह, और चैप्टर का नाम है महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन। तो इसके पहले हम लोगों ने बहुत सारे चैप्टर कर चुके हैं हिस्ट्री के पूरे, और उसको जाकर आप पढ़िए पढ़िए। और सारे सब्जेक्ट वीडियो बनाए गए हैं, ऐसा ही नहीं कि सिर्फ हिस्ट्री पे है, तो पॉलिटी वगैरह सभी है। तो इसमें I S P S के एनालिसिस के लिए आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, और अगर आप विद्यार्थी हैं क्लास ट्वेल्थ तो उसके लिए आपको पढ़ना जरूरी है। तो चलिए हम लोग इसमें आज पढ़ेंगे सविनय अवज्ञा और उससे आगे शुरू करते हैं। राष्ट्रवाद के इतिहास में प्रायः एक अकेले व्यक्ति को राष्ट्र निर्माण के साथ जोड़कर देखा जाता है। उदाहरण के लिए हम इटली के निर्माण के साथ गैरीबाल्डी को, अमेरिकी स्वतंत्रता युद्ध के साथ जॉर्ज वाशिंगटन को और वियतनाम को औपनिवेशिक शासन से मुक्त कराने के संघर्ष से हो ची मिन्ह को जोड़कर देखते हैं। इसी तरह महात्मा गांधी को भारतीय राष्ट्र का पिता माना गया है। चूँकि गांधी जी स्वतंत्रता संघर्ष में भाग लेने वाले सभी नेताओं में सर्वाधिक प्रभावशाली और सम्मानित हैं, अतः उन्हें दिया गया उपयुक्त विश्लेषण गलत नहीं है। हालाँकि वाशिंगटन अथवा हो ची मिन्ह की तरह महात्मा गांधी का राजनीतिक जीवन वृत्त उस समाज ने ही संवारा और नियंत्रित किया जिस समाज में वे रहते थे। कोई व्यक्ति चाहे कितना ही महान क्यों न हो, वह न केवल इतिहास बनाता है बल्कि स्वयं भी इतिहास द्वारा बनाया जाता है। इस अध्याय में 1915 से 1948 के महत्वपूर्ण काल के दौरान भारत में गांधी जी की गतिविधियों का विश्लेषण किया गया है। यह भारतीय समाज के विभिन्न हिस्सों के साथ उनके संपर्कों और उनके द्वारा प्रेरित तथा नेतृत्व किए गए लोकप्रिय संघर्षों की छानबीन करता है। यह अध्याय विद्यार्थी के समक्ष उन अलग-अलग प्रकार के स्रोतों को भी रखता है जिनका इस्तेमाल इतिहासकार एक नेता के जीवन वृत्त तथा वह जिन सामाजिक आंदोलनों से जुड़ा रहा है के पुनर्निर्माण में करते हैं। तो देखिए यह है, इतनी तस्वीरें, इतने इतने सारे लोग हैं। देखिए जिसमें इसमें है कि मार्च 1930 में नमक यात्रा शुरू करने से पूर्व साबरमती नदी के किनारे अपने आश्रम के निकट समर्थकों से बात करते महात्मा गांधी। तो देखिए उस समय जो के बारे में उस समय ना सोशल मीडिया था ना इंटरनेट था, फिर भी इतने लोगों को जुटाना महात्मा गांधी इन लोगों के बीच में है और सबसे बात कर रहे हैं। आगे चलते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब पॉइंट नंबर वन आता है, स्वयं की उद्घोषणा करता एक नेता। मोहनदास करमचंद गांधी विदेश में दो दशक रहने के बाद जनवरी 1915 में अपनी गृहभूमि वापस आए। इन वर्षों का अधिकांश हिस्सा उन्होंने दक्षिण अफ्रीका में बिताया। यहाँ वे एक वकील के रूप में गए थे और बाद में वे इस क्षेत्र के भारतीय समुदाय के नेता बन गए। जैसा कि इतिहासकार चंद्रन देवनसेन ने टिप्पणी की है कि दक्षिण अफ्रीका ने ही गांधी जी को गांधी जी को महात्मा बनाया।
दक्षिण अफ्रीका में ही महात्मा गांधी ने पहली बार सत्याग्रह के रूप में जानी गई अहिंसात्मक विरोध की अपनी विशिष्ट तकनीक का इस्तेमाल किया, विभिन्न धर्मों के बीच सौहार्द बढ़ाने का प्रयास किया तथा उच्च जाति भारतीयों को निम्न जातियों और महिलाओं के प्रति भेदभाव वाले व्यवहार के लिए चेतावनी दी। 1915 में जब महात्मा गांधी भारत आए तो उस समय का भारत अठारह सौ तिरानवे में जब वे यहाँ से गए थे तब के समय से अपेक्षाकृत भिन्न था। यद्यपि यह अभी भी एक ब्रिटिश उपनिवेश उपनिवेश था, लेकिन अब यह राजनीतिक दृष्टि से कहीं अधिक सक्रिय हो गया था। अधिकांश प्रमुख शहरों और कस्बों में अब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की शाखाएँ थी। 1905 से 7 के स्वदेशी आंदोलन के माध्यम से इसने व्यापक रूप से मध्य वर्गों के बीच अपनी अपील का विस्तार कर लिया था। इस आंदोलन ने कुछ प्रमुख नेताओं को जन्म दिया, जिनमें महाराष्ट्र के बाल गंगाधर तिलक, बंगाल के विपिन चंद्र पाल और पंजाब के लाला लाजपत राय, ये तीनों लाल, बाल और पाल के रूप में जाने जाते थे। बहुत बार सुना होगा लाल पाल, तो देखिए यही है लाल, बाल और पाल। इन तीनों का यह जोड़ उनके संघर्ष के अखिल भारतीय चरित्र की सूचना देता था, क्योंकि तीनों के मूल निवास क्षेत्र एक दूसरे से बहुत दूर थे। इन नेताओं ने जहां औपनिवेशिक शासन के प्रति लड़ाकू विरोध का समर्थन किया, तो वही उदारवादियों का एक समूह था जो एक क्रमिक व लगातार प्रयास करते रहने के विचार का हिमायती था। इन उदारवादियों में गांधी जी के सामान्य राजनीतिक परामर्शदाता गोपाल कृष्ण गोखले के साथ ही मोहम्मद अली जिन्ना थे, जो गांधी जी की ही तरह गुजराती मूल के लंदन में प्रशिक्षित वकील थे। देखिए ये, ये गांधी जी हैं, उनका देखिए फोटो है दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में महात्मा गांधी, फरवरी 1908 का फोटो है। तो आप लोग देख सकते हैं गांधी जी का उस समय का तस्वीर। आगे बढ़ते हैं। गोखले ने गांधी जी को एक वर्ष तक ब्रिटिश भारत की यात्रा करने की सलाह दी, जिससे कि वे एक इस भूमि और इसके लोगों को जान सके। उनकी पहली महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपस्थिति फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में हुई। इस समारोह में आमंत्रित व्यक्तियों में वे राजा और मानव प्रेमी थे जिनके द्वारा दिए गए दान ने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना में योगदान दिया। समारोह में एनी बेसेंट जैसे कांग्रेस के कुछ महत्वपूर्ण नेता भी उपस्थित थे। इन प्रतिष्ठित व्यक्तियों की तुलना में गांधी जी अपेक्षाकृत अज्ञात थे। उन्हें यहाँ भारत के अंदर उनकी प्रतिष्ठा के कारण नहीं, बल्कि दक्षिण अफ्रीका में उनके द्वारा किए गए कार्य के आधार पर आमंत्रित किया गया था। जब गांधी जी की बोलने की बारी आई तो उन्होंने मजदूर गरीबों की ओर ध्यान न देने के कारण भारतीय विशिष्ट वर्ग को आड़े हाथों लिया। उन्होंने कहा कि बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना निश्चय ही अत्यंत शानदार है, किंतु उन्होंने वहां धनी व सजे संवरे भद्रजनों की उपस्थिति और लाखों गरीब भारतीयों की अनुपस्थिति के बीच की विषमता पर अपनी चिंता प्रकट की। गांधी जी ने विशेष सुविधा प्राप्त आमंत्रितों से कहा कि भारत के लिए मुक्ति तब तक संभव नहीं है जब तक कि आप अपने को इन अलंकरणों से मुक्त न कर ले और इन्हें भारत के अपने हमवत हमवतनों की भलाई में न लगा दे। वे कहते गए कि हमारे लिए स्वशासन का तब तक कोई अभिप्राय नहीं है जब तक हम किसानों से उनके श्रम का लगभग संपूर्ण लाभ स्वयं अथवा अन्य लोगों को ले लेने की अनुमति देते रहेंगे। हमारी मुक्ति केवल किसानों के माध्यम से ही हो सकती है, न तो वकील, न डॉक्टर, न ही जमींदार इसे सुरक्षित रख सकते हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना एक उत्सव का अवसर था क्योंकि यह भारतीय धन और भारतीय प्रयासों से संभव एक राष्ट्रवादी विश्वविद्यालय की स्थापना का द्योतक था। लेकिन गांधी जी ने स्वयं को बधाई देने के सुर में सुर मिलाने की अपेक्षा लोगों को उन किसानों और कामगारों की याद दिलाना चुना जो भारतीय जनसंख्या के अधिसंख्य हिस्से का निर्माण करने के बावजूद वहाँ श्रोताओं में अनुपस्थित थे। एक दृष्टि से फरवरी दो हज़ार एक दृष्टि से फरवरी 1916 में बनारस में गांधी जी का भाषण मात्र वास्तविक तथ्य का ही उद्घाटन था। तो देखिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर गांधी जी जा रहे हैं इसमें बग्गी में बैठकर। आगे देखते हैं, अर्थात भारतीय राष्ट्रवाद वकीलों, डॉक्टरों और जमींदारों जैसे विशिष्ट वर्गों द्वारा निर्मित था, लेकिन दूसरी दृष्टि से देखा जाए तो यह वक्तव्य उनकी मंशा भी जाहिर करता था। <clears throat> यह भारतीय राष्ट्रवाद को संपूर्ण भारतीय लोगों का और अधिक अच्छे ढंग से प्रतिनिधित्व करने में सक्षम बनाने की गांधी जी की स्वयं की इच्छा की प्रथम सार्वजनिक उद्घोषणा थी। उसी वर्ष के अंतिम माह में गांधी जी को अपने नियमों को व्यवहार में लाने का अवसर मिला। दिसंबर 1916 में लखनऊ में हुई वार्षिक कांग्रेस में बिहार में चंपारण से आए एक किसान ने उन्हें वहाँ अंग्रेज नील उत्पादकों द्वारा किसानों के प्रति किए जाने वाले कठोर व्यवहार के बारे में बताया। असहयोग की शुरुआत और अंत। 1917 का अधिकांश समय महात्मा गांधी को किसानों के लिए काश्तकारी की सुरक्षा के साथ साथ अपनी पसंद की फसल उपजाने की आज़ादी दिलाने में बीता। अगले वर्ष यानी 1918 में गांधी जी गुजरात के अपने गृह राज्य में दो अभियानों में संलग्न रहे। सबसे पहले उन्होंने अहमदाबाद के एक श्रम विवाद में हस्तक्षेप कर कपड़े की मिलों में काम करने वालों के लिए काम करने की बेहतर स्थितियों की मांग की। इसके बाद उन्होंने खेड़ा में फसल चौपट होने पर राज्य से किसानों का लगान माफ करने की मांग की। चंपारण, अहमदाबाद और खेड़ा में की गई पहल से गांधी जी एक ऐसे राष्ट्रवादी के रूप में उभरे जिनमें गरीबों के लिए गहरी सहानुभूति थी। इसी तरह ये सभी स्थानिक स्थानिक संघर्ष थे। इसके बाद 1919 में औपनिवेशिक शासनों शासकों ने गांधी जी की झोली में एक ऐसा मुद्दा डाल दिया जिससे वे कहीं अधिक विस्तृत आंदोलन खड़ा कर सकते थे। 1914 से 18 के महान युद्ध के दौरान अंग्रेजों ने प्रेस पर प्रतिबंध लगा दिया था और बिना जांच के कारावास की अनुमति दे दी थी।
अब सर सिडनी रॉलेट की अध्यक्षता वाली एक समिति की संतुष्टियों के आधार पर इन कठोर उपायों को जारी रखा गया। इसके जवाब में गांधी जी ने देश भर में रॉलेट एक्ट के खिलाफ एक अभियान चलाया। उत्तरी और पश्चिमी भारत के कस्बों में चारों तरफ बंद के समर्थन बंद के समर्थन में दुकानों और स्कूलों के बंद होने के कारण जीवन लगभग ठहर सा गया था। पंजाब में विशेष रूप से कड़ा विरोध हुआ। वहाँ के बहुत से लोगों ने युद्ध में अंग्रेजों के पक्ष में सेवा की थी और अब अपनी सेवा के बदले वे इनाम की अपेक्षा कर रहे थे, लेकिन इसकी जगह उन्हें रॉलेट एक्ट दिया गया। पंजाब जाते समय गांधी जी को कैद कर लिया गया। स्थानीय कांग्रेस जनों को गिरफ्तार कर लिया गया था। प्रांत की यह स्थिति धीरे धीरे और तनावपूर्ण हो गई तथा अप्रैल 1919 में अमृतसर में यह खून खराबे के चरम चरमोत्कर्ष पर भी पहुँच गई। जब एक अंग्रेज ब्रिगेडियर ने एक राष्ट्रवादी सभा पर गोली चलाने का हुक्म दिया, तब जलियांवाला बाग हत्याकांड के नाम से जाने गए इस हत्याकांड में 400 से अधिक लोग मारे गए। रॉलेट सत्याग्रह से ही गांधी जी एक सच्चे राष्ट्रीय नेता बन गए। इसकी सफलता से उत्साहित होकर गांधी जी ने अंग्रेजी शासन के खिलाफ असहयोग अभियान की मांग कर दी, जो भारतीय उपनिवेशवाद की खात्मा करना चाहते थे। उनसे आग्रह किया किया गया कि वे स्कूलों, कॉलेजों और न्यायालयों न जाएँ तथा न कर चुकाएँ। संक्षेप में सभी को अंग्रेजी सरकार के साथ सभी ऐच्छिक संबंधों के परित्याग का पालन करने को कहा गया। गांधी जी ने कहा कि यदि असहयोग का ठीक ढंग से पालन किया जाए तो भारत एक वर्ष के भीतर स्वराज प्राप्त कर लेगा। अपने संघर्ष का और विस्तार करते हुए उन्होंने खिलाफत आंदोलन के साथ हाथ मिला लिया, जो हाल ही में तुर्की शासन कमाल अतातुर्क द्वारा अतातुर्क द्वारा समाप्त किए गए सर्व इस्लामवाद के प्रति खिला खलीफा की पुनर्स्थापना की मांग कर रहा था। यानी कि दूसरे का पहला पॉइंट आता है, एक लोकप्रिय आंदोलन की तैयारी। गांधी जी ने यह आशा की थी कि असहयोग को खिलाफत के साथ मिलाने से भारत के दो प्रमुख धार्मिक समुदाय, हिंदू और मुसलमान, मिलकर औपनिवेशिक शासन का अंत कर देंगे। इन आंदोलनों ने निश्चय ही एक लोकप्रिय कार्रवाई के बहाव को उन्मुक्त कर दिया था और ये चीज़ें औपनिवेशिक भारत में बिल्कुल ही अभूतपूर्व थी। विद्यार्थियों ने सरकार द्वारा चलाए जा रहे स्कूलों और कॉलेजों में जाना छोड़ दिया। वकीलों ने अदालत में जाने से मना कर दिया। कई कस्बों और नगरों में श्रमिक वर्ग हड़ताल पर चला चला गया। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक 1921 में तीन सौ छियानवे हड़तालें हुई, जिनमें छः लाख श्रमिक शामिल थे और इससे सत्तर लाख कार्य दिवसों का नुकसान हुआ था। देहात भी असंतोष से आंदोलित हो रहा था। उत्तरी आंध्र की पहाड़ी जनजातियों ने वन्य कानूनों की अवहेलना कर दी। अवध के किसानों ने कर नहीं चुकाए। कुमाऊं के किसानों ने औपनिवेशिक अधिकारियों का सामान ढोने से मना कर दिया। इन विरोध आंदोलन आंदोलनों को कभी कभी स्थानीय राष्ट्रवादी नेतृत्व की अवज्ञा करते हुए कार्यान्वित किया गया। किसानों, श्रमिकों और अन्य ने इसकी अपनी अपने ढंग से व्याख्या की तथा औपनिवेशिक शासन के साथ असहयोग के लिए उन्होंने ऊपर से प्राप्त निर्देशों पर टिके रहने के बजाय अपने हितों से मेल खाते तरीकों का इस्तेमाल कर कार्रवाई की। महात्मा गांधी की, महात्मा गांधी के अमेरिकी जीवनी लेखक लुई फिशर ने लिखा है कि असहयोग भारत और गांधी जी के जीवन के एक युग का ही नाम हो गया। असहयोग शांति की दृष्टि से नकारात्मक किंतु प्रभाव की दृष्टि से बहुत सकारात्मक था। इसके लिए प्रतिवाद, परित्याग और स्व अनुशासन आवश्यक थे। यह स्वशासन के लिए एक प्रशिक्षण था। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद पहली बार असहयोग आंदोलन के परिणाम स्वरूप अंग्रेजी राज की नींव हिल गई। फरवरी 1922 में किसानों के एक समूह ने संयुक्त प्रांत के चौरी चौरा पुरवा में एक पुलिस स्टेशन पर आक्रमण कर उसमें आग लगा दी। इस अग्निकांड में कई पुलिस वालों की जान चली गई। हिंसा की इस कार्रवाई से गांधी जी को यह आंदोलन तत्काल वापस लेना पड़ा। उन्होंने जोर दिया कि किसी भी तरह की उत्तेजना को निहत्थे और एक तरह से भीड़ भीड़ की दया पर निर्भर व्यक्तियों की घृणित हत्या के आधार पर उचित नहीं ठहराया जा सकता है। देखिए ये चित्र देख रहे हैं, ये असहयोग आंदोलन 1922 विदेशी वस्त्रों को इकट्ठा किया जा रहा है ताकि उन्हें आग लगा दिया सके। देखिए यहाँ पर तो देख सकते हैं यहाँ पर लोग इकट्ठा हुए हैं इसको आग लगाने के लिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो असहयोग आंदोलन के दौरान हजारों भारतीयों को जेल में डाल दिया गया। स्वयं गांधी जी को मार्च 1922 में राज विद्रोह के आरोप में गिरफ्तार कर लिया गया। उन पर जांच की कार्रवाई की अध्यक्षता करने वा, अध्यक्षता करने वाले जज जस्टिस जी सी एन ब्रूमफील्ड ने उन्हें सजा सुनाते समय एक महत्वपूर्ण भाषण दिया। जज ने टिप्पणी की कि इस तथ्य को नकारना असंभव होगा कि मैंने आज तक जितनी जांच की है अथवा करूंगा, आप उनसे भिन्न श्रेणी के हैं। इस तथ्य को नकारना असंभव होगा कि आपके लाखों देशवासियों की दृष्टि में आप एक महान देशभक्त और नेता हैं। यहाँ तक कि राजनीति में जो लोग आपसे भिन्न मत रखते हैं वे भी आपको उच्च आदर्शों और पवित्र जीवन वाले व्यक्ति के रूप में देखते हैं। चूँकि गांधी जी ने कानून की अवहेलना की थी, अतः यह उस न्यायपीठ के लिए गांधी जी को छः वर्षों के जेल की सज़ा सुनाया जा, जाना आवश्यक था। लेकिन जज ब्रूमफील्ड ने कहा कि यदि भारत में घट रही घटनाओं की वजह से सरकार के लिए सज़ा के इन वर्षों में कमी और आपको मुक्त करना संभव हुआ तो इससे मुझसे ज़्यादा कोई प्रसन्न नहीं होगा। दूसरा पॉइंट आता है जज और ने, जज नेता। <clears throat> क्या है ये? 1922 तक गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रवाद को एकदम परिवर्तित कर दिया और इस प्रकार फरवरी 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में अपने भाषण में किए गए वायदे को उन्होंने पूरा किया। अब यह व्यावसायिक, व्यावसायिकों व बुद्धिजीवियों का ही आंदोलन नहीं रह गया था। अब हजारों की संख्या में किसानों, श्रमिकों और कारीगरों ने भी इसमें भाग लेना शुरू कर दिया। इनमें से कई गांधी जी के प्रति आदर व्यक्त करते हुए उन्हें अपना महात्मा कहने लगे। उन्होंने इस बात की प्रशंसा की कि गांधी जी उनकी ही तरह के वस्त्र पहनते थे, उनकी ही तरह रहते थे और उनकी ही भाषा बोलते थे।
अन्य नेताओं की तरह वे सामान्य जनसमूह से अलग नहीं खड़े होते थे, बल्कि वे उनसे समानुभूति रखते तथा उनसे घनिष्ठ संबंध भी स्थापित कर लेते थे। सामान्य जन के साथ इस तरह की पहचान उनके वस्त्रों में विशेष रूप से परिलक्षित होती थी। जहाँ अन्य राष्ट्रवादी नेता पश्चिमी शैली के सूट अथवा भारतीय बंदगला जैसा, जैसे औपचारिक वस्त्र पहनते थे, तो वही गांधी जी लोगों के बीच एक साधारण धोती में जाते थे। इस बीच प्रत्येक दिन का कुछ हिस्सा वे चरखा चलाने बिताते थे। अन्य राष्ट्रवादियों को भी उन्होंने ऐसा करने के लिए प्रोत्साहित किया। सूत कताई के कार्य ने गांधी जी को पारंपरिक जाति व्यवस्था में प्रचलित मानसिक श्रम और शारीरिक श्रम की दीवार को तोड़ने में मदद की दी। अब आता है चरखा। देखिए क्या है चरखा के बारे में। <clears throat> महात्मा गांधी आधुनिक युग, जिसमें मशीनों ने मानव को गुलाम बनाकर श्रम को हटा दिया था, के घोर आलोचक थे। उन्होंने चरखा को एक ऐसे मानव समाज के रूप प्रतीक रूप में देखा जिसमें मशीनों और प्रौद्योगिकी को बहुत महिमा महिमा मंडित नहीं किया जा जाएगा। इससे भी अधिक चर गरी चरखा गरीबों को पूरक आमदनी प्रदान कर सकता था तथा उन्हें स्वा स्वावलंबी बना सकता था। मेरी आपत्ति मशीन के प्रति सनक से है। यह सनक श्रम बचाने वाली मशीनरी के लिए है। ये तब तक श्रम बचाते रहेंगे जब तक कि हजारों लोग बिना काम के और भूख से मरने के लिए सड़कों पर न फेंक दिए जाएँ। मैं मानव समुदाय के किसी एक हिस्से के लिए नहीं बल्कि सभी के लिए समय और श्रम बचाना चाहता हूँ। मैं धन का केंद्रीकरण कुछ ही लोगों के हाथों में नहीं बल्कि सभी के हाथों में करना चाहता हूँ। यंग इंडिया तेरह नवंबर उन्नीस सौ चौबीस का है। फिर है खद्दर मशीनरी को कष्ट नहीं करना चाहता बल्कि यह इसके प्रयोग को नियमित करता है और इसके विकास को नियंत्रित करता है। यह मशीनरी का प्रयोग सर्वाधिक गरीब लोगों के लिए अपनी झोपड़ियों में करता है। पहिया अपने आप में ही मशीनरी का एक उत्कृष्ट नमूना है। यंग इंडिया सत्रह मार्च उन्नीस सौ सत्ताईस का है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। इतिहासकार शाहिद अमीन ने एक मंत्रमुग्ध कर देने वाले अध्ययन में स्थानीय प्रेस द्वारा ज्ञात रिपोर्टों और अफवाहों के जरिए पूर्वी प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश के किसानों के मन में महात्मा गांधी की जो कल्पना थी उसे ढूंढ निकालने की कोशिश की है। फरवरी उन्नीस सौ इक्कीस इक्कीस में जब वे इस क्षेत्र से गुजर रहे थे तो हर जगह भीड़ ने उनका बड़े प्यार से स्वागत किया। उनके भाषणों के दौरान कैसा माहौल होता था, इस पर गोरखपुर के एक हिंदी समाचार पत्र ने यह रिपोर्ट लिखी है। भटनी में गांधी जी की स्थानीय जनता को संबोधित किया और इसके बाद ट्रेन गोरखपुर के लिए रवाना हो गई। नूनखार, देवरिया, गौरी बाजार, चौरी चौरा और कुसुमही स्टेशनों पर पंद्रह से बीस हजार से कम लोग नहीं थे। महात्मा जी की महात्मा जी कुसुमही के दृश्य को देखकर बहुत प्रसन्न हुए क्योंकि जंगल के बीच स्थित होने के बावजूद उस स्टेशन पर दस हजार से कम लोग नहीं थे।
प्रेम में अभिभूत होकर कुछ लोग रोते हुए देखे गए। देवरिया में लोग गांधी जी को भेनी दान देना चाहते थे, किंतु इसे उन्हें, उन्होंने उनसे गोरखपुर में देने को कहा। लेकिन चौरी चौरा में एक मारवाड़ी सज्जन ने किसी तरह उन्हें कुछ दे दिया। इसके बाद यह क्रम रुका ही नहीं। एक चादर फैला दी गई जिस पर रुपये और सिक्के के बारिश होने लगी। यह दृश्य था गोरखपुर स्टेशन के बाहर महात्मा के एक ऊँची गाड़ी पर खड़े हो गए और लोगों ने कुछ मिनटों के लिए उन, उनके दर्शन कर लिए। गांधी जी ने, गांधी जी जहाँ भी गए उनकी, वहीं उनकी चमत्कारिक शक्तियों की अफवाहें फैल गई। कुछ स्थानों पर यह कहा गया कि उन्हें राजा द्वारा किसानों के दुख तकलीफों के तकलीफों तकलीफों में सुधार के लिए भेजा गया है तथा उनके पास सभी स्थानीय अधिकारियों के निर्देशों को अस्वीकृत करने की शक्ति है। कुछ अन्य स्थानों पर यह दा, दावा किया गया कि गांधी जी की शक्ति अंग्रेज बादशाह से उत्कृष्ट है और यह कि उनके आने से औपनिवेशिक शासक जिले से भाग जाएँगे। गांधी जी का विरोध करने वाले वालों के लिए एक भयंकर परिणाम की बात बताती कहानियाँ भी थी। इस तरह की अफवाहें फैली कि गांधी जी की आलोचना करने वाले गाँव के लोगों के घर रहस्यात्मक रूप से गिरा गिर, गिर गए अथवा उनकी फसल चौपट हो गई। गांधी बाबा, गांधी महाराज अथवा सामान्य महात्मा जैसे अलग अलग नामों से ज्ञात गांधी जी भारतीय किसान के लिए एक उद्धारक उद्धारक के समान थे, जो उनकी ऊँची करों और दमनात्मक अधिकारियों के सुरक्षा करने वाले और उनके जीवन में मान मर्यादा और स्वायत्त वापस लाने वाले थे। गरीबों, विशेषकर किसानों के बीच गांधी जी की अपील को उनकी सात्विक जीवन की शैली, उनके द्वारा धोती तथा चरखा जैसे प्रतीकों के प्रतीकों के विवेकपूर्ण प्रयोग से बहुत बहुत बल मिला। जाति से महात्मा महात्मा गांधी एक व्यापारी व पेशे से वकील थे, लेकिन उनकी सादी जीवन शैली तथा हाथों से काम करने के प्रति उनके लगाव की वजह से वे गरीब श्रमिकों के प्रति बहुत अधिक समानुभूति रखते थे तथा बदले में वे लोग गांधी जी से समानुभूति रखते थे। जहाँ अधिकांश अन्य राजनीतिक उन्हें कृपा की दृष्टि से देखते थे, तो वही ये न केवल उनके जैसा दिखने बल्कि उन्हें अच्छी तरह से समझने और उनके जीवन के साथ स्वयं को जोड़ने के लिए सामने आते थे। महात्मा गांधी का जन अनुरोध निसंदेह कपट में कपट से मुक्त था और भारतीय राजनीति के संदर्भ में तो बिना किसी पूर्वोदाहरण के यह भी कहा जा सकता है कि राष्ट्रवाद के आधार राष्ट्रवाद के आधार को और व्यापक बनाने में उनकी सफलता का राज उनके द्वारा सावधानीपूर्वक किया गया किया गया संगठन था। भारत के विभिन्न भारत के विभिन्न भागों में कांग्रेस की नई शाखाएँ खोली गईं। रजवाड़ों के राष्ट्रवादी सिद्धांत को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए प्रजामंडलों की एक श्रृंखला स्थापित की गई। गांधी जी ने राष्ट्रवादी संदेश का संचार शासकों की अंग्रेज शासकों की अंग्रेजी भाषा की जगह मातृभाषा में करने की प्रोत्साहित किया। इस प्रकार कांग्रेस की प्रांतीय समितियाँ ब्रिटिश भारत की कृत्रिम सीमाओं की अपेक्षा भाषाई क्षेत्रों पर आधारित थी। इन अलग अलग तरीकों से राष्ट्रवाद के राष्ट्रवाद देश के सुदूर हिस्सों तक फैल गया और अब इसमें वे सामाजिक वर्ग भी शामिल हो गए जो अभी तक इससे अछूत थे।
अब तक कांग्रेस के समर्थकों में कुछ बहुत सी समृद्ध व्यापारी और उद्योगपति शामिल हो गए थे। भारतीय उद्यमियों ने यह बात जल्दी ही समझ ली कि <clears throat> उनके अंग्रेज प्रतिद्वंदी आज भी जो लाभ पा रहे हैं, स्वतंत्र भारत में ये चीज़ें समाप्त हो जाएँगी। जी डी बिड़ला जैसे कुछ उद्यमियों ने राष्ट्रीय आंदोलन का खुला समर्थन किया, जबकि <clears throat> अन्य ने ऐसा मौन रूप से किया। इस प्रकार गांधी जी के प्रशंसकों में गरीब किसान और धनी उद्योगपति दोनों ही थे। हालाँकि किसानों द्वारा गांधी जी का अनुकरण करने के कारण उद्योगपतियों के कारणों से कुछ भिन्न और संभवतः परस्पर विरोधी थे। हालाँकि महात्मा गांधी की स्वयं बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी, लेकिन गांधीवादी राष्ट्रवाद का विकास बहुत हद तक उनके अनुयायियों पर निर्भर करता था। उन्नीस सौ सत्रह और उन्नीस सौ बाईस के बीच भारतीयों के एक बहुत ही प्रतिभाशाली वर्ग ने स्वयं को गांधी जी से जोड़ लिया। इनमें मह, इनमें महादेव देसाई, वल्लभ भाई पटेल, जे बी कृपलानी, सुभाष चंद्र बोस, अबुल कलाम आजाद, जवाहरलाल नेहरू, सरोजिनी नायडू, गोविंद बल्लभ बल्लभ पंत और सी राजगोपालाचारी शामिल थे। गांधी जी के ये घनिष्ठ सहयोगी विशेष रूप से भिन्न भिन्न क्षेत्रों के साथ ही भिन्न भिन्न धार्मिक परंपराओं से आए थे। इसके बाद उन्होंने अनगिनत अन्य भारतीयों को कांग्रेस में शामिल होने और इसके लिए काम करने के लिए प्रेरित किया। महात्मा गांधी फरवरी 1924 में जेल से रिहा हो गए और अब उन्होंने अपना ध्यान घर में बने कपड़े, खादी को बढ़ावा देने तथा छुआछूत को समाप्त करने पर लगाया। <clears throat> Gandhi ji के राजनीतिक जितने थे, राजनीतिक जितने थे उतने ही वे समाज सुधारक थे और उनका विश्वास था कि स्वतंत्रता के योग्य बनने के लिए भारतीयों को बाल विवाह और छुआछूत जैसी सामाजिक बुराइयों से मुक्त होना पड़ेगा पड़ेगा। एक मत के भारतीयों को दूसरे मत के भारतीयों के लिए सच्चा संयम लाना होगा और इस प्रकार उन्होंने हिंदू मुसलमान मुसलमानों के बीच सौहार्द पर बल दिया। इसी तरह आर्थिक स्तर पर भारतीयों को स्वावलंबी बनना सीखना होगा। ऐसा करके उन्होंने समुद्र पार से आयातित मिल में बने वस्त्रों के स्थान पर खादी पहनने पर महत्ता जोर दे जोर डाला। अब आता है तीसरा, नमक सत्याग्रह। <clears throat> नज़दीक से एक नज़र देखते हैं। असहयोग आंदोलन समाप्त होने के कई वर्ष बाद तक महात्मा गांधी ने अपने को समाज सुधार कार्यों पर केंद्रित रखा। 1928 में उन्होंने पुनः राजनीति में प्रवेश करने की सोची। उस वर्ष सभी श्वेत सदस्यों वाले साइमन कमीशन जो कि उपनिवेश की स्थिति की जाँच पड़ताल के लिए इंग्लैंड से भेजा गया था, के विरुद्ध अखिल भारतीय अभियान चलाया जा रहा था। गांधी जी ने स्वयं इस आंदोलन में भाग नहीं लिया था, पर उन्होंने इस आंदोलन को अपना आशीर्वाद दिया था तथा इसी वर्ष बारदोली में होने वाले एक किसान सत्याग्रह के साथ भी उन्होंने ऐसा की, किया था। उन्नीस सौ उनतीस में दिसंबर के अंत में कांग्रेस ने अपना वार्षिक अधिवेशन लाहौर में लाहौर शहर में किया। यह अधिवेशन दो दृष्टियों से महत्वपूर्ण था। जवाहरलाल नेहरू का अध्यक्ष के रूप में चुनाव, जो युवा पीढ़ी के युवा पीढ़ी को नेतृत्व की छड़ी सौंपने का प्रतीक था, और पूर्ण स्वराज अथवा पूर्ण स्वतंत्रता की उद्घोषणा अब राजनीतिक की गति एक एक बार फिर से बढ़ गई थी। 26 जनवरी 1930 को विभिन्न स्थानों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर देशभक्ति के गीत गाकर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। गांधी जी ने स्वयं सुस्पष्ट निर्देश देकर बताया कि इस दिन को कैसे मनाया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि यदि स्वतंत्रता की उद्घोषणा सभी गाँवों और शहरों या यहाँ तक कि यहाँ तक कि अच्छा होगा अगर सभी जगहों पर एक ही समय में संगोष्ठियाँ हो अच्छा होगा। गांधी जी ने सुझाव दिया कि नगाड़े पीटकर पारंपरिक तरीके से संगोष्ठी के समय की घोषणा की जाए। राष्ट्रीय ध्वज को फहराए जाने से समारोहों की शुरुआत होगी। दिन का बाकी हिस्सा किसी रचनात्मक कार्य कार्य में, चाहे वह सूत कताई हो अथवा अछूतों की सेवा अथवा हिंदुओं मुसलमानों का पुनर्मिलन अथवा निषिद्ध कार्य अथवा ये सभी एक साथ करने में व्यतीत होगा और यह असंभव नहीं है। इससे इसमें भाग लेने वाले भाग लेने वाले लोग दृढ़तापूर्वक यह प्रतिज्ञा लेंगे कि अन्य लोगों की तरह भारतीय लोगों की की भी स्वतंत्रता और अपने कठिन परिश्रम के फल का आनंद लेने का अहरणीय अधिकार है। और यह है कि यदि कोई भी सरकार कोई भी सरकार लोगों को इन अधिकारों से वंचित रखती है या उनका दमन करती है तो लोगों को इन्हें बदलने अथवा समाप्त करने का भी अधिकार है। तो देखिए यहाँ पर अब आता है पहला पॉइंट तीसरा का दांडी। स्वतंत्रता दिवस मनाए जाने के तुरंत बाद महात्मा गांधी ने घोषणा की कि वे ब्रिटिश भारत के सर्वाधिक घृणित कानूनों में से एक, जिसने नमक के उत्पादन और विक्रय पर राज्य को एकाधिकार दे दिया है, को तोड़ने के लिए एक यात्रा का नेतृत्व करेंगे। नमक एकाधिकार के जिस मुद्दे का उन्होंने चयन किया था वह गांधी जी की कुशल समझदारी का एक अन्य उदाहरण था। प्रत्येक भारतीय घर में नमक का एक प्रयोग अपरिहार्य था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने उन्हें घरेलू प्रयोग के लिए भी नमक बनाने से रोका गया। इस तरह उन्हें दुकानों से ऊँची कर दाम मिलने लगे। तो देखिए उसी के आधार पर ये नमक सत्याग्रह चलाया जा रहा था। आप लोग देख सकते हैं नमक सत्याग्रह में कितने लोग जा रहे हैं। <clears throat> देखिए यहाँ पर छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दांडी यात्रा की समाप्ति पर सत्याग्रही प्रकृति नमक उठाते हुए, देखिए यहाँ पर ऐसे लोग नमक उठा रहे हैं। ये नमक सत्याग्रह सत्याग्रह क्यों हुआ था उसके बारे में है। देखिए कल हम कल हम नमक कर तोड़ेंगे, ये उसके बाद पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तीस को महात्मा गांधी ने दांडी में कहा था। और देखिए ये तस्वीर है, यह तस्वीर जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में इकतीस में जेल में महात्मा गांधी की रिहाई के बाद आंदोलन की भावी योजना के के बारे में चर्चा करने के लिए इलाहाबाद कांग्रेस के नेताओं की बैठक हुई थी। तो ये ये यहाँ पर हैं लोग।
दूसरा पॉइंट आता है संवाद। तो यह है नमक यात्रा कम से कम कम से कम तीन कारणों से उल्लेखनीय थी। पहला, यही वह की घटना थी जिसके चलते महात्मा गांधी दुनिया की नज़र में आए। इस यात्रा को यूरोप और अमेरिकी प्रेस में, प्रेस ने व्यापक कवरेज दी। दूसरे, यह पहली राष्ट्रवादी गतिविधि थी जिसमें औरतों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया था, हिस्सा लिया। समाजवादी कार्यकर्ता कमला देवी चट्टोपाध्याय ने गांधी जी को समझाया कि वे अपने आंदोलनों को पुरुषों तक ही सीमित न रखें। कमला देवी को खुद उन असंख्य औरतों में से एक थी जिन्होंने नमक या शराब कानूनों का उल्लंघन करते हुए सामूहिक गिरफ्तारी दी, दी थी। तीसरा और संभवतः सबसे महत्वपूर्ण कारण यह था कि नमक यात्रा के कारण ही अंग्रेज़ों को यह एहसास हुआ कि हुआ था कि अब उनका राज बहुत दिन टिक नहीं सकेगा और उन्हें भारतीयों को भी सत्ता में हिस्सा देना पड़ेगा। देखिए, दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 के आखिर में लंदन में आयोजित हुआ। उससे गांधी जी कांग्रेस का नेतृत्व कर रहे थे। गांधी जी का कहना था कि उनकी पार्टी पूरे भारत का प्रतिनिधित्व करती है। इस दावे को तीन पार्टियों ने चुनौती दी। मुस्लिम लीग का कहना था कि वह मुस्लिम अल्पसंख्यकों के हितों हित में काम करती है। राजे रजवाड़े का दावा था कि कांग्रेस का उनके नियंत्रण वाले भूभाग पर कोई अधिकार नहीं है। तीसरी चुनौती तेज तर्रार वकील और विचारक बी आर अंबेडकर की तरफ से थे, जिनका कहना था कि गांधी जी और कांग्रेस पार्टी निचली जातियों का प्रतिनिधित्व नहीं करते। लंदन में हुआ यह सम्मेलन किसी नतीजे पर नहीं पहुँच सका, इसलिए गांधी जी को खाली हाथ लौटना पड़ा। भारत लौटने पर उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू कर दिया। नए वायसराय लॉर्ड विलिंगडन को गांधी जी से बिल्कुल हमदर्दी नहीं थी। अपनी बहन को लिखे एक निजी खत में विलिंगडन ने लिखा था कि अगर गांधी न होता तो यह दुनिया वाकई बहुत खूबसूरत होती। वह जो भी कदम उठाता है उसे ईश्वर की प्रेरणा का परिणाम कहता है, लेकिन असल में उसके पीछे एक गहरी राजनीतिक चाल होती है। देखता हूँ कि अमेरिकी प्रेस इस उसको गजब का आदमी बताती है, लेकिन सच यह है कि हम निहा निहायत अव्यवहारिक, रहस्यवादी और अंधविश्वासी जनता के बीच रह रहे हैं जो गांधी को भगवान मान बैठी है। देखिए, ये गोलमेज सम्मेलन हो रहा है। बहरहाल 1935 में नए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में सीमित प्रतिनिधिक शासन व्यवस्था का आश्वासन व्यक्त किया गया। दो साल बाद सीमित मताधिकार के आधार पर हुए चुनाव में चुनाव में कांग्रेस को ज़बरदस्त सफलता मिली। ग्यारह में से आठ प्रांतों में कांग्रेस के प्रधानमंत्री सत्ता में आए, जो ब्रिटिश गवर्नर की देखरेख में काम करते थे। आगे बढ़ते हैं, देखिए ये चित्र है महात्मा गांधी और राजेंद्र प्रसाद वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो के साथ बैठक के लिए जाते हुए तेरह अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस में। इस बैठक में युद्ध में भारत की हिस्सेदारी के स्वरूप में चर्च स्वरूप पर चर्चा की गई थी। जब वायसराय के साथ वार्ता टूट गई तो कांग्रेसी मंत्रिमंडलों ने इस्तीफा दे दिया था। देखिए यही है, <clears throat> ये है राजेंद्र प्रसाद। देखिए यहाँ पर स्टेफर्ड क्रिप्स के साथ महात्मा गांधी मार्च उन्नीस सौ बयालीस में।
तो देखिए अब चौथा पॉइंट आता है भारत छोड़ो। तो क्रिप्स मिशन की विफलता के बाद महात्मा गांधी ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ अपना तीसरा बड़ा आंदोलन छेड़ छेड़ने का फैसला लिया। अगस्त 1942 में शुरू हुए इस आंदोलन को अंग्रेजों तो भारत छोड़ो का नाम दिया गया था। हालाँकि गांधी जी को फौरन गिरफ्तार कर लिया गया था, लेकिन देश भर के युवा कार्यकर्ता हड़तालों और तोड़फोड़ की कार्रवाइयों के जरिए आंदोलन चलाते रहे। कांग्रेस में जयप्रकाश नारायण जैसे समाजवादी रहस्य भूमिगत प्रतिरोध गतिविधियों में सबसे ज़्यादा सक्रिय थे। पश्चिम में सतारा और पूर्व में मेदिनीपुर मेदिनीपुर जैसे कई जिलों में स्वतंत्र सरकार प्रति सरकार की स्थापना कर दी गई थी। अंग्रेजों ने आंदोलन के प्रति काफ़ी काफ़ी सख्त रवैया अपनाया। फिर भी इस विद्रोह को दबाने में सरकार को साल भर साल भर से ज़्यादा समय लगा लग गया। भारत छोड़ो आंदोलन सही मायने में एक जन आंदोलन था जिसमें लाखों आम हिंदुस्तानी शामिल थे। इस आंदोलन ने युवाओं को बड़ी संख्या में अपनी ओर आकर्षित किया। उन्होंने अपने कॉलेज छोड़कर जेल का रास्ता अपनाया। जिस दौरान कांग्रेस के नेता जेल में थे, उसी समय जिन्ना तथा मुस्लिम लीग के उनके साथी अपना प्रभाव क्षेत्र फैलाने में लगे थे। इन्हीं सा इन्हीं सालों में लीग को पंजाब और सिंध में अपनी पहचान बनाने का मौका मिला था, जहां अभी तक उसका कोई खास वजूद नहीं था। जून 1944 में जब विश्व युद्ध समाप्ति की ओर था तो गांधी जी को रिहा कर दिया गया और जेल से निकलने के बाद उन्होंने कांग्रेस और लीग के बीच फासले को पाटने के लिए जिन्ना के साथ कई बार की बात की। 1945 में ब्रिटेन में लेबर पार्टी की सरकार बनी। यह सरकार भारतीय स्वतंत्रता के पक्ष में थी। उसी समय वायसराय लॉर्ड वेवेल ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग के प्रतिनिधियों के बीच कई बैठकों का आयोजन किया। उन्नीस सौ छियालीस की शुरुआत में प्रांतीय विधानमंडलों के लिए सिरे से चुनाव कराए गए। सामान्य श्रेणी में कांग्रेस की भारी सफलता मिली। मुसलमानों के लिए आरक्षित सीटों पर मुस्लिम लीग को भारी बहुमत प्राप्त हुआ। राजनीतिक ध्रुवीकरण पूरा हो चुका था। उन्नीस सौ छियालीस की गर्मियों में कैबिनेट मिशन भारत आया। इस मिशन ने कांग्रेस और मुस्लिम लीग को एक ऐसी संघीय व्यवस्था पर राजी करने का प्रयास किया जिसमें भारत के भीतर विभिन्न प्रांतों को सीम, सीमित स्वायत्तता दी जा सकती थी। कैबिनेट मिशन का यह प्रयास भी विफल रहा। वार्ता टूट जाने के बाद जिन्ना ने पाकिस्तान की स्थापना के लिए लीग की मांग के समर्थन में एक प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस का आह्वान किया। इसके लिए 16 अगस्त 1946 का दिन तय किया गया था और उसी दिन कलकत्ता में खूनी संघर्ष शुरू हो गया। यह हिंसा कलकत्ता से शुरू होकर ग्रामीण बंगाल, बिहार और संयुक्त प्रांत व पंजाब तक फैल गई। कुछ स्थानों पर मुसलमानों को तो कुछ अन्य स्थानों पर हिंदुओं को निशाना बनाया गया। फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस में वेवेल की जगह लॉर्ड माउंटबेटन को वायसराय नियुक्त किया गया। उन्होंने वार्ताओं के एक अंतिम दौर का आह्वान किया। जब सुलह के लिए उनका प्रयास भी विफल हो गया तो उन्होंने ऐलान कर दिया कि ब्रिटिश भारत को स्वतंत्रता दे दी जाएगी, लेकिन उसका विभाजन भी होगा।
देखिए यहाँ पर यह चित्र किसका है, तो यह चित्र है दाईं ओर जवाहरलाल नेहरू और बाईं ओर बैठे सरदार वल्लभ भाई पटेल के साथ विचार विमर्श करते महात्मा गांधी। नेहरू और पटेल कांग्रेस के भीतर दो अलग राजनीतिक प्रवृत्तियों, समाजवादी और रूढ़िवादी के प्रतिनिधित्व करते थे। महात्मा गांधी को अक्सर इन दोनों समूहों के बीच मध्यस्थता करनी पड़ती थी। देखिए पांचवा पॉइंट आता है आखिरी बहादुराना दिन। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को राजधानी में हो रहे उत्सवों में महात्मा गांधी नहीं थे। उस समय वे कलकत्ता में थे, लेकिन उन्होंने वहाँ भी न तो किसी कार्यक्रम में हिस्सा लिया, न ही कहीं झंडा फहराया। गांधी जी ने उस दिन 24 घंटे के उपवास पर थे। उन्होंने इतने दिन तक जिस स्वतंत्रता के लिए संघर्ष किया था वह एक अकल्पनीय कीमत पर उन्हें मिली थी। उनका राष्ट्र विभाजन विभाजित था। हिंदू मुसलमान एक दूसरे की गर्दन पर सवार थे। उनके जीवनी लेखक डीजी तेंदुलकर ने लिखा है कि सितंबर और अक्टूबर के दौरान गांधी जी पीड़ितों को सांत्वना देते हुए अस्पतालों और शरणार्थी शिविरों के चक्कर लगा रहे थे। उन्होंने सिखों, हिंदुओं और मुसलमानों से आह्वान किया कि वे अतीत को भूलकर अपनी पीड़ा पर ध्यान देने की बजाय एक दूसरे के प्रति भाईचारे का हाथ बढ़ाने तथा शांति से रहने का संकल्प ले। गांधी जी और नेहरू आग्रह पर कांग्रेस ने अल्पसंख्यकों के अधिकारों पर एक प्रस्ताव पारित कर दिया। कांग्रेस ने दो राष्ट्र सिद्धांत को कभी स्वीकार नहीं किया था। जब उसे अपनी इच्छा के विरुद्ध बंटवारे पर मंजूरी देनी पड़ी तो तो भी इसका दृढ़ विश्वास था कि भारत बहुत सारे धर्मों और धर्मों और बहुत सारी नस्लों का देश है, उसे ऐसे ही बनाए रखा जाना चाहिए। पाकिस्तान में हालात जो रहे, भारत एक लोकतांत्रिक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र होगा, जहाँ सभी नागरिकों को पूर्ण अधिकार प्राप्त होंगे तथा धर्म के आधार पर भेदभाव किए बिना सभी को राज्य की ओर से संरक्षण का अधिकार होगा। कांग्रेस ने आश्वासन दिया कि वह अल्पसंख्यकों के नागरिक अधिकारों के किसी भी अतिक्रमण के विरुद्ध हम हर मुमकिन रक्षा करेगी। बहुत सारे विद्वानों ने स्वतंत्रता बाद महीनों स्वतंत्रता बाद के महीनों को गांधी जी के जीवन का श्रेष्ठतम क्षण कहा है। बंगाल में शांति स्थापना के लिए अभियान चलाने के बाद गांधी जी दिल्ली आ गए। यहाँ से वे दंगाग्रस्त पंजाब के जिलों में जाना चाहते थे, लेकिन राजधानी में ही शरणार्थियों की आपत्तियों के कारण उनकी सभाएँ अस्त व्यस्त होने लगी। बहुत सारे शरणार्थियों को उनकी सभाओं में कुरान की आयतों का पढ़ने के प्रथा पर आपत्ति थी। कई लोग इस बात पर नारे लगाने लगते थे कि गांधी जी उन हिंदुओं और सिखों की पीड़ा के बारे में बात क्यों नहीं करते जो अभी भी पाकिस्तान में फंसे हुए हैं। डीजी तेंदुलकर ने शब्दों में गांधी जी के पाकिस्तान में भी अल्पसंख्यक समुदाय के कष्टों के बारे में समान रूप से चिंतित थे। उन्हें राहत प्रदान करने के लिए वे वहां जाना चाहते थे, लेकिन वहां वे किस मुंह से जा सकते थे जबकि दिल्ली में ही मुसलमानों की पूरी सुरक्षा का आश्वासन नहीं दे पा रहे थे। तो देखिए यहाँ पर आप फोटो देख सकते हैं। तो ये चित्र है एक दंगाग्रस्त गांव में जाते हुए महात्मा गांधी उन्नीस सौ सैंतालीस में। गांधी जी जब जाते थे देखिए पीछे कितने से सिपाही लगे पड़े हैं और आगे पीछे उनके अनुयायी लोग।
<clears throat> बीस जनवरी को गांधी जी पर हमला हुआ, लेकिन वे अविचलित अपना काम करते रहे। छब्बीस तारीख को उन्होंने अपनी प्रार्थना सभा में इस बात का जिक्र किया कि बीते सालों में इस दिन छब्बीस जनवरी को किस तरह स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता था। अब स्वतंत्रता मिल चुकी थी, लेकिन उसके शुरुआती महीने तक गहरे तौर पर मोह भंग करने वाले साबित हुए। फिर भी उनको विश्वास था कि बुरी घड़ी बीत चुकी है, भारत के लोग अब सभी वर्गों और धर्मों को समानता के लिए काम करेंगे तथा अल्पसंख्यक समुदाय पर बहुल समुदाय का वर्चस्व व श्रेष्ठता स्थापित नहीं होगी। भले ही अल्पसंख्यक समुदाय संख्या व या प्रभाव की दृष्टि से कितनी भी कितना भी छोटा क्यों न हो। उन्होंने यह आशा भी जताई कि यद्यपि भौगोलिक और राजनीतिक रूप से भारत को दो भागों में बंट चुका है, लेकिन हृदय में हम सभी सदैव मित्र एवं भाई रहेंगे, एक दूसरे को मदद व सम्मान देते सम्मान देते रहेंगे और शेष विश्व के लिए हम एक ही होंगे। गांधी जी ने स्वतंत्र और अखंड भारत के लिए जीवन भर युद्ध लड़ा। फिर भी देश फिर भी जब देश विभाजित हो गया तो उनकी यही इच्छा थी कि दोनों देश के एक दोनों देश एक दूसरे के साथ सम्मान और दोस्ती के संबंध बनाए रखे। बहुत सारे भारतीयों को उनका यह सहृदय आचरण पसंद नहीं था। तीस जनवरी की शाम को गांधी जी की दैनिक प्रार्थना सभा में सभा में एक युवक ने उनको गोली मारकर मौत की नींद सुला दी। उनके हत्यारे ने कुछ समय बाद आत्मसमर्पण कर दिया। उसका नाम नाथूराम गोडसे था। गांधी जी की मृत्यु से चारों ओर शोक गहरे शोक की लहर दौड़ गई। भारत भर के राजनीतिक फलक पर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि दी गई। जॉर्ज ऑरवेल तथा एल्बर्ट आइंस्टीन जैसे विख्यात गैर भारतीयों ने भी उनकी मृत्यु पर हृदय स्पर्शी शब्दों में शोक संदेश भेजे। एक जमाने में उनकी कद काठी और कथित रूप से बेतुके विचारों के लिए गांधी जी का उपहास करने वाले टाइम पत्रिका ने उनके बलिदान की तुलना अब्राहम लिंकन के बलिदान से की। पत्रिका ने कहा कि एक धर्मांध अमेरिकी ने लिंकन को मार दिया था क्योंकि उन्हें नस्ल या रंग से परे मानव मात्र की समानता में विश्वास था, और दूसरी तरफ एक धर्मांध हिंदू ने गांधी जी की जीवन लीला समाप्त कर दी थी क्योंकि गांधी जी ऐसे कठिन क्षणों में भी दोस्ती और भाईचारे में विश्वास रखते थे, विभिन्न धर्मों को मानने वालों के बीच दोस्ती की अनिवार्यता पर बल देते थे। टाइम ने लिखा, दुनिया जानती थी कि उन उसने उनकी गांधी जी की मृत्यु पर वैसे ही मौन धारण कर लिया है जिस प्रकार उसने लिंकन की मृत्यु पर किया था, और यह समझना एक मायने में बहुत गहरा और बहुत साधारण काम है। छठा पॉइंट है गांधी को समझना। तो हमारे पास बहुत सारे स्रोत उपलब्ध हैं जिनके जरिए मतलब गांधी जी को समझना है। तो पहला पॉइंट है सार्वजनिक स्वर और निजी लेखन। इस दिशा में महात्मा गांधी महात्मा गांधी और उनके सहयोगियों और प्रतिद्वंदियों दोनों तरह के समकालीनों के लेखक और भाषण एक महत्वपूर्ण स्रोत हैं। इन लेखकों, इन लेखनों में हमें इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि किस चीज़ को जनता के लिए लिखा गया था और किस चीज़ को अन्य उद्देश्यों के लिए लिखा गया था। उदाहरण के लिए भाषणों में, भाषणों से हमें किसी व्यक्ति के सार्वजनिक विचारों को सुनने का मौका मिलता है, जबकि उसके व्यक्तिगत पत्र हमें उसके निजी विचारों की झलक देते हैं। इन पत्रों में हम लिखने वालों को, वाले को अपना गुस्सा और पीड़ा, असंतोष और बे, बेचैनी, अपनी आशाएँ और हताशाएँ व्यक्त करते हुए देख सकते हैं। इनमें से बहुत सारी बातों को वह अपने सार्वजनिक वक्तव्यों में व्यक्त नहीं कर सकते, लेकिन हमें यह भी याद रखना चाहिए कि कई बार निजी सार्वजनिक का फ़र्क टूट जाता है। बहुत सारे पत्र व्यक्तियों को लिख जाते हैं, इसलिए वे व्यक्तिगत पत्र होते हैं, लेकिन कुछ हद तक वे जनता के लिए भी होते हैं। <clears throat> उन पत्रों की भाषा इस एहसास से तय, इस एहसास से भी तय होती है कि संभव है एक दिन उन्हें प्रकाशित कर दिया जाएगा। किसी पत्र के प्रकाशित हो जाने की आशंका के कारण बहुधा लोग निजी पत्रों में भी अपना मत स्वतंत्रतापूर्वक व्यक्त नहीं कर पाते। महात्मा गांधी हरिजन नामक अपने अखबार में उन पत्रों को प्रकाशित करते थे जो उन्हें लोगों से मिलते थे। नेहरू ने राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान उन्हें लिखे गए पत्रों का एक संकलन तैयार किया और उसे a bunch of old letters यानी पुराने पत्रों का पुलिंदा के नाम से प्रकाशित किया। और दूसरा पॉइंट इसमें है छवि गणना। तो आत्मकथाएँ भी हमें उस अतीत का ब्यौरा देती हैं जो मानवीय विवरणों के हिसाब से काफ़ी समृद्ध होता है, परंतु यहाँ भी हमें इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि हम आत्मकथाओं को किस तरह पढ़ते हैं और उनकी कैसे व्याख्या करते हैं। हमें यह याद रखना चाहिए कि आत्मकथाएँ प्रायः स्मृति के आधार पर लिखी होती हैं और इसमें उनमें उनसे हमें पता पता चलता है कि लिखने वाले को क्या याद रहा, उसे कौन सी चीज़ें महत्वपूर्ण दिखाई दी यहाँ, या वह क्या याद रखता था, रखना चाहता था, या औरों की नज़र में अपनी ज़िंदगी को किस तरह दर्शाना चाहता है। आत्मकथा लिखना अपनी तस्वीर गढ़ने का एक तरीका है। फलस्वरूप इन विवरणों को पढ़ते हुए हम ये हमें वह देखने का प्रयास करना चाहिए कि जो लेखक हमें नहीं दिख नहीं दिखाना चाहता, हमें उन चुप्पियों का कारण समझना चाहिए, इच्छित या अनिच्छित विस्मृति के उन कृत्यों को समझना चाहिए। अब है पुलिस के नज़र से, तीसरा पॉइंट है पुलिस के नज़र से। औपनिवेशिक शासक ऐसे तत्वों पर हमेशा कड़ी नज़र रखते थे जिन्हें वे अपने विरुद्ध मानते थे। इस लिहाज से सरकारी रिकॉर्ड भी हमारे अध्ययन अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत है। उस समय पुलिसकर्मियों तथा अन्य अधिकारियों द्वारा लिखे गए पत्र तथा रिपोर्ट गोपनीय होती थी, लेकिन अब ये दस्तावेज अभिलेखागारों में उपलब्ध है जिन्हें कोई भी देख सकता है। देखिए ये चित्र आप देख रहे हैं।
तो देखिए इस प्रकार ये समाप्त होता है। ये कालखंड देख लीजिए। 1915 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से लौटते हैं तो 17 में चंपारण और 18 में खेड़ा गुजरात में किसान आंदोलन अहमदाबाद में मिल मजदूर का हुआ था। 1919 में रॉलेट एक्ट हुआ था मार्च अप्रैल में, तो 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड अप्रैल में, असहयोग आंदोलन खिलाफत आंदोलन 1921 में, तो 1928 में बारदोली किसान आंदोलन, उनतीस में लाहौर अधिवेशन, उनतीस तीस में सविनय अवज्ञा दांडी, उन्नीस सौ इकतीस में गांधी इरविन समझौता, उन्नीस सौ पैंतीस में गवर्नमेंट एक्ट ऑफ इंडिया, उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस मंत्रिमंडल का त्यागपत्र, बयालीस में भारत छोड़ो आंदोलन और उन्नीस सौ छियालीस में महात्मा गांधी सांप्रदायिक हिंसा को रोकने के लिए नोआखली तथा हिंसात्मक इलाकों का दौरा। तो इस प्रकार देखिए समाप्त होता है। तो कुछ लोगों का वक्तव्य है जो कि हम लोग देख लेते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे गृह विभाग की परीक्षक रिपोर्टें, मार्च 1930 का पहला पखवाड़ा, गुजरात में आ रहे तेज राजनीतिक बदलाव पर यहाँ गहरी नज़र रखी जा रही है। इनसे प्रांत की राजनीतिक परिस्थितियों पर किस हद तक और क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका अभी अंदाज़ा लगाना मुश्किल है। रबी की फसल अच्छी हुई है, इसलिए फिलहाल किसान फसलों की कटाई में व्यस्त हैं। विद्यार्थी आने वाले परीक्षा परीक्षाओं के मतलब परीक्षाओं की तैयारी में जुटे हैं। मध्य प्रांत और बेरार, श्री वल्लभ भाई पटेल की गिरफ्तारी पर कांग्रेसियों के अलावा कहीं कोई खास उत्तेजना पैदा नहीं हुई, लेकिन नागपुर का नगर कांग्रेस कमेटी द्वारा गांधी जी की यात्रा शुरू होने पर उन्हें बधाई देने के लिए आयोजित सभा में तीन हज़ार से ज़्यादा लोग जुट गए थे। बंगाल, तो गांधी के सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत पिछले पखवाड़ों की सबसे महत्वपूर्ण घटना रही। श्री जे एम सेन गुप्ता ने अखिल बंगाल सविनय अवज्ञा परिषद का गठन किया है। बंगाल प्रांतीय कांग्रेस कमेटी ने अखिल बंगाल अवज्ञा परिषद बनाई है। इन परिषदों के गठन के अलावा बंगाल में सविनय अवज्ञा प्रश्न पर और कोई सक्रिय कदम अभी नहीं उठाया गया है। जिलों में जिलों से मिली रिपोर्टों से पता चलता है कि जो बैठकें आयोजित की गई उनमें लोगों ने कई कोई विशेष उत्साह नहीं दिखाया और आम जनता पर कोई गहरा असर नहीं छोड़ा है। गौरतलब है कि इन बैठकों में महिलाओं की संख्या बढ़ती जा रही है। बिहार और उड़ीसा में देखिए भी ऐसे गतिरोध हो रहे थे। आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं जवाहरलाल नेहरू, सेवांग, पंद्रह जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस। तुम्हारा पत्र मेरा हृदय छू गया। तुम्हें सबसे ज़्यादा ठेस महसूस हुई है। तथ्य यह है कि तुम्हारे साथियों के पास तुम्हारे जैसा साहस और बेबाकी नहीं है। इसके परिणाम विनाशकारी रहे हैं। मैंने उन्हें हमेशा समझाया है कि वे तुमसे उन्मुक्त और निर्भय होकर बात करें, परंतु क्योंकि उनके पास साहस नहीं है, इसलिए वे जब भी बोलते हैं उटपटांग ही बोलते हैं और उससे तुम चिढ़ जाते हो। मैं तुम्हें बताता हूँ, वे तुम्हें इसलिए डरा रहे हैं क्योंकि तुम उनसे चिढ़ जाते हो और उनके सामने धैर्य खो देते हो। वे तुम्हारी फटकार और साहबी अंदाज से आहत हैं और सबसे बढ़कर वे तुम्हारे भीतर जो अचूकता और श्रेष्ठतर ज्ञान का अभाव दिखाई देता है उससे परेशान हैं। उन्हें लगता है कि तुमने उनके साथ न्यूनतम सौम्यता का व्यवहार भी नहीं किया है और कभी भी समाजवादियों के व्यंग बाणों का गलत निरूपण से उनका बचाव नहीं किया है। मुझे यह पूरा प्रसंग एक त्रासद प्रहसन जैसा दिखाई दे रहा है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम भी इस पूरे मसले को हल्का होकर देखो। इस कांटों के ताज यानी कांग्रेस की अध्यक्षता के लिए तुम्हारा नाम तुम्हारा नाम मैंने प्रस्तावित किया था। भले ही सिर छिल जाए, इसे उतारना मत। कमेटी की बैठकों में अपना हास्य विनोद दोबारा दिखाओ तो यह तुम्हारे लिए सबसे सामान्य भूमिका है। चिंतित चिड़चिड़े व्यक्ति का स्वभाव तुम पर नहीं जचता। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझे तार के माध्यम से बताओ कि यह पत्र पढ़ते ही तुम्हें वैसी ही खुशी मिली है जैसे लाहौर में नए साल के मौके पर तुम खुश हुए थे। जब कहते हैं कि तुम तिरंगे के चारों ओर झूम झूम कर नाचते थे। अपने कंठ को थोड़ा आराम दो। मेरा प्यार, बापू। देखिए यहाँ पर ए बंच लेटर्स थे। वर्धा उन एक जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस का है। मेरे प्रिय जवाहर मेरे प्रिय जवाहरलाल जी, मतलब ये महात्मा गांधी लिखे थे। कल आपसे विदा लेने के बाद हमने महात्मा जी के साथ लंबी बातचीत और आपसे आपस में देर तक चर्चा की। हम समझते हैं कि आपको हमारी ओर से अपनाए गए मार्ग पर काफ़ी दुख है और हमारे पत्र के भावों से आप विशेषतः बहुत आहत हुए हैं। आपको शर्मिंदा करना या आपको चोट पहुंचाना कभी भी हमारा इरादा नहीं था और अगर आपको ऐसा लगता है कि इसके आप इससे आपको ठेस पहुँचती है तो हम बिना किसी हिचक के अपना पत्र वापस ले लेते या उसमें संशोधन कर लेते, परंतु हमने समग्र स्थिति पर पुनर्विचार करने के बाद यह पत्र तथा अपने इस्तीफा वापस लेने का फैसला कर लिया है। हमें लगता है कि प्रेस में छपे आपके बाद सारे बयानों में का, आप कांग्रेस के सामान्य कार्यक्रम पर उतना नहीं बोल रहे हैं जितना कि एक ऐसे विषय पर बोल रहे हैं जिसे कांग्रेस ने स्वीकृति नहीं दी है, और ऐसा करते हुए आप वर्किंग कमेटी में हमारे मुट्ठी भर सहयोगियों और कांग्रेस के अल्पसंख्यक वर्ग के प्रवक्ता की तरह बोल रहे हैं, न कि बहुल वर्ग के प्रतिनिधि के रूप में, जिसकी कांग्रेस अध्यक्ष के नाते हमें आपसे अपेक्षा थी। हमारे विरुद्ध लगातार एक अभियान चलाया जा रहा है जिसमें हमें ऐसे व्यक्तियों के रूप में प्रस्तुत किया गया है जिनका समय बीत चुका है, जो पुराने पड़ चुके और वर्तमान में अप्रासंगिक हो चुके विचारों का प्रतिनिधित्व करते हैं। हमें ऐसे लोगों के रूप में प्रस्तुत किया जा रहा है जो देश के प्रगति में बांध कर और जिन्हें उन पदों से हटा दिया जाना चाहिए, उन्होंने अनाधिकार प्राप्त कर लिए हैं। हमने महसूस किए हैं कि अन्य लोगों ने हमारे साथ भारी अन्याय किया है और कह रहे हैं तथा हमें आपसे वह संरक्षण नहीं मिल रहा है जो एक सहकर्मी और हमारा अध्यक्ष होने के नाते हमें आपसे मिलना चाहिए। आपका राजेंद्र प्रसाद। देखिए राजेंद्र प्रसाद लिखे हैं जवाहरलाल नेहरू को। अब देखिए ये मेरे प्रिय बापू, ये इलाहाबाद पाँच जुलाई उन्नीस सौ छत्तीस को कौन लिखा है? तो जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है। तो मैं कल रात मैं कल रात ही यहाँ पहुँचा हूँ। जब से मैं वर्धा से आया हूँ, शारीरिक दुर्बलता और मानसिक अशांति से घिरा हुआ हूँ। यूरोप से लौटने के बाद से मैंने पाया है कि वर्किंग कमेटी की बैठकों में मैं बुरी तरह थक जाता हूँ, मेरी ऊर्जा क्षीण पड़ जाती है और हर नए अनुभव के बाद मैं और ज़्यादा बूढ़ा महसूस करने लगता हूँ। चीज़ों को दुरुस्त करने और संकट को टालने में अपने आपने जो कष्ट उठाया है उसके लिए मैं आ, आपका आभारी हूँ। मैंने राजेंद्र बाबू द्वारा भेजा गया दूसरा पत्र दोबारा पढ़ा है और उन्होंने जो गंभीर आरोप मुझ पर लगाए हैं उन्हें देखा है। तथ्य को चाहे कितनी भी विनम्रता से प्रस्तुत किया जाए, उनका आशय यह है कि मैं एक असहनीय मुसीबत बन चुका हूँ और मेरे जो गुण जो भी गुण हैं, थोड़ी बहुत अक्षमता, ऊर्जा, गंभीरता, कमोबेश प्रभावित करने वाला व्यक्तित्व सभी खतरनाक बन चुके हैं क्योंकि वे एक गलत रथ यानी समाजवाद को आगे बढ़ा रहे हैं। इन बातों के निष्कर्ष स्पष्ट हैं। मैंने अपनी पुस्तक में और उसके पश्चात भी अपने वर्तमान विचारों के बारे में विस्तार से लिखा है। मेरे बारे में कोई फैसला लेने के लिए सामग्री की कमी नहीं है। मेरे वे विचार आकस्मिक भी नहीं हैं, वे मेरा हिस्सा हैं और यद्यपि मैं भविष्य में उन्हें बदल सकता हूँ, लेकिन जब तक मैं उन्हें नहीं छोड़ता मुझे उनको अभिव्यक्त करना ही होगा क्योंकि मैं व्यापक एकता को महत्वपूर्ण मानता हूँ। इसलिए मैंने कोमलतम शब्दों में उन्हें व्यक्त किया है और निश्चित निष्कर्ष की बजाय विचार विमर्श के लिए प्रस्ताव के रूप में ही ज़्यादा प्रस्तुत किया है। मुझे इस पद्धति में और कांग्रेस को जो कुछ भी कर रही है उसके बीच कोई टकराव दिखाई नहीं देता। जहाँ तक चुनाव का संबंध है, मेरा मानना है कि मेरा मानना है कि मेरा रवैया इस दिशा में निश्चय ही एक लाभकारी साधन था क्योंकि उससे जनता में उत्साह का संचार हुआ है, परंतु मेरे कोमल और स्पष्ट रवैये को मेरे सहयोगी खतरनाक और क्षतिपूरक मानते हैं। मुझे यहाँ तक कि कहा गया है कि भारत में गरीबी और बेरोजगारी पर इस तरह बार बार जोर देना बेवकूफ़ी थी या कम से कम कम से कम गलत तो था ही। आपने मुझे बताया था कि आपको कोई वक्तव्य जारी करना चाहते हैं। मैं आपको वक्तव्य का स्वागत करता हूँ स्वागत करूँगा क्योंकि मैं मानता हूँ कि हर दृष्टिकोण से देश के सामने प्रस्तुत किया जाना चाहिए। तो देखिए, और ये जवाहरलाल नेहरू का तो लिखा गया था, ये बापू लिखे थे। तो इस प्रकार देखिए ये खत का आवागमन हुआ था।
तो इस प्रकार देखिए ये चैप्टर समाप्त होता है और अगर आप लोग जहाँ नहीं देखे होंगे तो वहाँ वीडियो देखकर रोक सकते हैं। तो हम लोग पढ़ रहे थे क्लास ट्वेल्थ का NCERT, जो कि हिस्ट्री का चैप्टर था, चैप्टर नंबर ग्यारह महात्मा गांधी और राष्ट्रीय आंदोलन सविनय अवज्ञा और उससे आगे का हिस्सा। तो आप लोगों को समझ में आया होगा, पसंद आया होगा, दो तीन बार इसको पढ़िए। क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी हैं तो इसको भी आप पढ़ सकते हैं और अगर आप पीसीएस और आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो इसको पढ़ना अनिवार्य है आपको। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।